हाय फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Mix Spicy Masala Kitchen में। बिना प्याज बिना लहसुन के बनाएंगे patta gobhi ki sabji. तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। patta gobhi ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। तीन से चार टेबलस्पून इसमें तेल डाल दूंगी। तेल को गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होते ही आधा टीस्पून इसमें जीरा डाल दूंगी। जीरा को चटकने देंगे। जैसे ही जीरा चटक जाएगा तो इसमें सात आठ करी पत्ता डाल दूंगी। एक चौथाई चम्मच हींग डाल दूंगी। आधा टीस्पून अदरक का पेस्ट डाल दूंगी या फिर अदरक को ग्रेट करके डाल देंगे। अब अदरक को एक से दो मिनट के लिए इस तरीके से चलाते हुए भून लेंगे या फिर इसका कच्चापन निकल जाए उतना भून लेंगे। एक से डेढ़ मिनट मैंने अदरक को अच्छे से भून लिया है। अब टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं। टमाटर बड़े साइज़ के थे इसलिए मैंने दो लिए हैं और इन्हें इस तरीके से कट कर लिया है। अब टमाटर के साथ भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए सबसे पहले हम नमक डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने नमक डाला है। अब यहाँ पे वन टीस्पून मैंने मसाला लिया है। तो इस मसाले में गरम मसाला और कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर दोनों इसमें मिक्स है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसे वन टीस्पून लिया है। अगर आपके पास ना हो तो आप कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर और गरम मसाले का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ मैंने इसे एक साथ पीस कर रख दिया था इसलिए मैंने इसका इस्तेमाल किया है। वन टीस्पून से थोड़ा ज़्यादा धनिया पाउडर डाल दूंगी। यहाँ पे मैं जीरा पाउडर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि हमने साबुत जीरे का इस्तेमाल किया है। वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर डाल दूंगी और इन सभी को एक बार अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आधा कप यहाँ पर मेरे पास हरे मटर है तो उसे मैं डाल दूंगी। इन्हें मैंने उबाल के नहीं रखा है, इन्हें मैंने कच्चा ही डाल दिया है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तीन से चार मिनट के लिए ढककर पका लूँगी। दो सौ अस्सी से तीन सौ ग्राम तक ये patta gobhi है, इसे मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। इसे मैंने कट करके पानी से धो लिया है। अगर आप patta gobhi को नहीं धोते हो तो आप ना धोए, लेकिन मैं धोकर ही इस्तेमाल करती हूँ। और मैं आपको भी यही कहूँगी कि सब्जी को धोकर इस्तेमाल करें। बारिश के टाइम पे सब्जी में कुछ भी घुस सकता है, इसके लिए सब्जियों को धोकर ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर मुझे पाँच मिनट हो गए मटर और टमाटर को पकाते हुए। मैंने कच्चे मटर का इस्तेमाल किया, इसके लिए मैंने पाँच मिनट तक रख दिया था इसे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए एक बार। मैंने यहाँ पर इसे चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रख दिया था, लेकिन आप अगर इसे रखेंगे तो बीच में एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए, मसाला जल भी सकता है। अब इसमें patta gobhi डाल दूंगी।
अब इसे इस तरीके से एक साइड से चलाते हुए मिक्स कर लूँगी मैं पत्ता गोभी को। अगर आप यहाँ पर इसे मिक्स ना कर पाओ तो इसे एक से दो मिनट के लिए ढककर पका लीजिए, पत्ता गोभी नीचे बैठ जाएगी। तो लीजिए, पत्ता गोभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब पत्ता गोभी के ऊपर डिपेंड करता है कि पत्ता गोभी कितनी जल्दी पकती है। कभी-कभी तो पत्ता गोभी चार मिनट में पक जाती है, कभी-कभी सात से आठ मिनट भी ले लेती है। तो यहाँ पर मैं पत्ता गोभी को सबसे पहले चार मिनट के लिए ढककर पका लूँगी। यहाँ पर सब्जी को पकते हुए चार मिनट हो गए। एक बार सब्जी को चेक कर लूँगी। यहाँ पर मैंने धोकर सब्जी को डाला था, उस वजह से भी इसमें पानी छूटा है और ऊपर से सब्जी पत्ता गोभी है तो वो पानी अपना छोड़ती है। तो अभी इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इतनी देर से सब्जी को मैंने स्लो गैस पर पकाया था, अब फ्लेम को थोड़ा मीडियम कर दूँगी और इसे फिर से ढककर तीन मिनट के लिए पका लूँगी। सब्जी को मीडियम गैस पर पकते हुए तीन मिनट हो गए। अब हम सब्जी को एक बार चेक कर लेंगे। तो देखिए, सब्जी में जितना भी पानी था वो सारा पानी सूख गया है। सब्जी हमारी पककर तैयार हो चुकी है। मुझे इस सब्जी को पकाने के लिए सात मिनट लग गए। पत्ता गोभी के ऊपर डिपेंड करता है वो कितना टाइम लेती है पकने के लिए। अब फ्लेम को थोड़ा मैं हाई पर कर दूंगी और सब्जी को फ्राई कर लूँगी। एक मिनट सब्जी को मैंने हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया है तो सब्जी यहाँ पर तैयार हो चुकी है। फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। सब्जी को मिक्स कर लूँगी। बिना प्याज बिना लहसुन की patta gobhi ki sabji कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। patta gobhi ki sabji बनकर तैयार है। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी थी, तो आप भी इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाकर खाइए। चलिए तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।